Hello students, आप देख रहे हैं ibps Guruji और आज हम देखने वाले हैं, स्वागत है आपका डेली क्विज़। ठीक है, तो आज Reasoning Ability की क्विज़ नंबर 4 है। ठीक है, आज हम देखने वाले हैं Maths Operation या इसको Inequality भी बोलते हैं, और ये मेमोरी बेस्ड है ibps po 2019 के प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में। तो चलिए ज़्यादा समय ना गंवाते हुए शुरू करते हैं। अगर आपने प्रीवियस क्विज़ वाले मैथ्स की क्विज़ या Reasoning की क्विज़ या पजल वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो आपको उसका लिंक हमारे चैनल पर मिल जाएगा, तो आप वहां जाके देख सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले डायरेक्शन पढ़ लेते हैं। डायरेक्शन लिखी गई है, in each of the question below are given some statements followed by two conclusion. ठीक है, ये स्टेटमेंट्स है और ये कंक्लूजन है, कंक्लूजन 1 और कंक्लूजन 2। ठीक है, you have to take the given statement to be true. आपको जो स्टेटमेंट मिला है आपको इसको सच समझना है। If there seems to be variance from commonly known fact, अगर वो ठीक है, हाँ, ये, अ, उसका उठ गया है सीधा सीधा चलेगा। Read all the conclusion and decide whether the given conclusion is logically follows from the given statement disregarding the commonly known facts. ठीक है, ये वेन डायग्राम का आ गया है इंस्ट्रक्शन, तो चलिए जाने देते हैं। आंसर आपको ऐसे देना है, ऑप्शन ए तभी आंसर करना है जब सिर्फ कंक्लूजन 1 फॉलो हो, ऑप्शन बी तभी आंसर करना है जब सिर्फ कंक्लूजन 2 फॉलोज हो, ऑप्शन सी तब आंसर करना है आइदर 1 फॉलो हो रहा हो या तो 2 फॉलो हो रहा हो, ऑप्शन डी तब आंसर करना है दोनों ही कंक्लूजन फॉलो नहीं हो रहे हो, और ऑप्शन ई तब आंसर करना है दोनों ही कंक्लूजन फॉलो कर रहे हो। मुझे उम्मीद है कि आपको पता चल गया हो कि आंसर कैसे देना है। ठीक है, सबसे पहले क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो क्या है, हमें मिला है A greater than M greater than R is equals to F greater equal to Z less than X less than C less than V greater than B greater than N. ठीक है, सबसे पहला कंक्लूजन हमें क्या जज करना है, A is greater equals to Z। क्या A is greater और इक्वल्स टू Z सही है? अब A से लेके कहाँ तक देखना है हमें, Z तक देखना है। इसको क्लियर करते हैं ताकि हमें क्लियर विजिबल हो। हमें देखना है A से लेके Z तक। ठीक है, अब A से लेके Z तक देखना है, ये A और ये Z greater और इक्वल डबल साइन होती है और ये ग्रेटर और इक्वल टू हर बार चाहिए हमें A और Z के बीच में। अब यहाँ पे A greater than single sign है, ये भी सिंगल साइन है, तो जाहिर सी बात है ये गलत है। ठीक है, दूसरा Z less than V, Z less than V मतलब Z, अ, Z से लेके V तक देखना है। ठीक है, Z से लेके V तक। अब देखो तो Z less than V clearly दिख रहा है क्योंकि Z less than X less than C less than V, तो Z less than V सही है। तो हमारे पास दूसरा कंक्लूजन सही मिल गया है, तो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा ओनली कंक्लूजन 2 फॉलोज, यानी हमारे क्वेश्चन 1 में ऑप्शन बी हमारा आंसर है।
ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन में हमें स्टेटमेंट मिला है बट दो हिस्सों में मिला है, ठीक है, कि z less than x less than c less और इक्वल्स टू v। ठीक है, अब कहाँ से ज्वाइंट हो रहा है, c से ज्वाइंट हो रहा है कि भाई b, b greater than c, c less than g less than h less और इक्वल्स टू जे। पहला कंक्लूजन क्या है, z less than g, यानी z से लेके g तक देखना है। Z छोटा होना चाहिए, छोटा मतलब less than less than less than, तो z less than d g definitely सही है। X less than j, x less than j, x यहाँ पे है और j कहाँ पे है, x से लेके j तक देखना है, मैं आपको दिखा रहा हूँ, x से लेके j तक। X less than है, लेस देन है, लेस देन है और लेस और इक्वल्स टू, मतलब x less than j भी सही है, क्योंकि सिंगल साइन यानी लेस देन साइन एक बार मिल जाती है तो बाकी, अ, कोई कितने भी साइन हो जाए फ्लो चेंज नहीं है तो चल जाएगा। तो यहाँ पे भी आंसर क्या जाएगा, ओनली कंक्लूजन टू फॉलोज। ठीक है, सॉरी आंसर बी नहीं जाएगा क्योंकि पहला भी सही है, ये रहा पहला सही है तो दोनों सही है, तो आंसर ऑप्शन ई जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला Inequality का जो क्वेश्चन है वो क्या है, हमें सीधा स्टेटमेंट मिला है तो हमें कोई भी एडिट करने की ज़रूरत नहीं है। Q greater और इक्वल्स टू T ढूंढना है। अब देखो Q और T के बीच में यहाँ पे E और R, मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको समझ में आए। देखो यहाँ पे E से लेके T तक ये देखो, ये फ्लो भी चेंज है, ये लेस देन का फ्लो है, ये ग्रेटर देन का है, तो फ्लो चेंज हो गया, मतलब ये जो कंक्लूजन है ये किस में चला जाएगा, डाउट में चला जाएगा। तो डाउट को हम आंसर तो नहीं करते। आर लेस और इक्वल्स टू आई, हमें कहाँ से देखना है, आर से देखना है, आर से लेके आई तक। क्या आर लेस और इक्वल टू आई होगा? अब लेस और इक्वल टू चाहिए तो हर बार लेस और इक्वल टू का ही साइन होना चाहिए। यहाँ पे सिंगल साइन है यानी लेस देन साइन है तो ये नहीं चलेगा, मतलब ये तो ज़रा सर गलत है, आर लेस और इक्वल टू आई गलत है। तो हमारा पहला डाउट में दूसरा गलत में गलत है, तो हम दोनों ही आंसर नहीं कर पाएंगे, तो हमारा आंसर हो जाएगा option D, neither conclusion one nor conclusion two follows. ठीक है, अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगले सवाल में हमें ज्वाइंट करना पड़ेगा, तो मैं बना लेता हूँ A less than S less than D और एफ सेम ही रहेंगे क्योंकि वो इक्वल है, और ग्रेटर देन जी। अब एच डी जेड डी से ज्वाइंट होगा, H is greater than D तो H is greater than D और D is less than Z is less than X is less than C, ठीक है। अब जजमेंट करते हैं। जजमेंट में सबसे पहला हमें किसको देखना है कि भाई A is greater less than C हो रहा है कि नहीं। ए से लेके सी तक देखो, A less than C, less than तो मिल रहा है, लेस देन तो मिल रहा है, ये भी लेस देन ही है, लेस देन ही है, लेस देन ही है, लेस देन मिल गया मतलब ये सही है। C is greater equal to J, अब ये डबल साइन है ग्रेटर इक्वल टू, तो ये हर बार होनी चाहिए। सी से लेके जी तक, क्या सी से लेके जी तक हर बार ग्रेटर और इक्वल्स टू है? भाई ग्रेटर और इक्वल्स टू है ही नहीं, ग्रेटर देन ही है, तो ये तो हो गया गलत। दूसरा फॉल्स, पहला सही, हमारा आंसर निकल जाएगा option A, only conclusion one follows, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा होगा। बेसिक कंसेप्ट समझ में पता है तो आप आसानी से समझ जाओगे, अगर बेसिक कंसेप्ट नहीं पता है तो आपको उसका वीडियो देखना पड़ेगा। चैनल पे हमारे वीडियो मिल जाएगा या तो आई बटन पे भी मिल जाएगा, आप बेसिक कंसेप्ट देख लोगे तो बढ़िया रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे का है सी, अ, हमें सीधा सीक्वेंस दे दिया है, मतलब दो स्टेटमेंट नहीं दिए तो हम एडिट करने की ज़रूरत नहीं है, ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट देखते हैं। B is greater than M, B से लेके एम तक देखो भाई, B is greater than M, हम इसको रफ कर रहे हैं, B is greater than M, B यहाँ पे है, एम यहाँ पे है, ग्रेटर देन एम सही है। M is less than G, M से लेके जी तक देखो भाई लेस देन, सभी सिंबल लेस देन ही है तो ये भी सही है, दोनों कंक्लूजन सही है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा option E, both the conclusion one and two follows. तो इसी तरह से आपके आंसर की सीक्वेंस बन जाएगी B E D A E. अगर आपका ये आंसर निकला है तो आपका सारे आंसर सही हैं और नहीं निकला है तो आपके प्रैक्टिस की ज़रूरत है। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और आपको क्विज़ का वीडियो अच्छा लगता होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना। और अगर आपने मुझे Instagram पे अभी तक फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पे जाके फॉलो कर लो, क्योंकि वहाँ पे मैं आपको मोस्टली एक्टिव मिल जाता हूँ। और पीडीएफ के लिए telegram चैनल को ज्वाइन करना मत भूलना। धन्यवाद, मिलते हैं अगले क्विज़ में।